एक गाड़ी में मंदिर बनाने के लिए पत्थर लेके जा रहे थे। अब उस गाड़ी में बहुत बड़ी गाड़ी थी और उस गाड़ी में एक साइड में मंदिर बनाने के लिए जो पत्थर लगने वाले थे वो थे, और उसके अपोजिट उसी गाड़ी में उसके अपोजिट उसी मंदिर में जो मूर्ति बिठाने वाले थे, जिस मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा करने वाले थे, वो मूर्ति थी। अब मूर्ति जो है वो एकदम ध्यानस्थ थी, शांत मुद्रा में थी, हसतमुख थी, और उधर जो पत्थर थे वो रो रहे थे। अब वो जो पत्थर रो रहे थे तो उस रोने का आवाज उस मूर्ति ने सुन लिया। अब क्या हुआ कि मूर्ति ने आंखें खोली और बोली कि भाई तू रो क्यों रहा है? अब मूर्ति ने उसको भाई इसके वजह से बोला क्योंकि वो पत्थर और वो मूर्ति जिस पत्थर से बनी हुई थी वो एक ही खदान से निकले हुए थे, एक ही परिवार के थे, और वो मूर्ति जो है उसका अभिषेक होने वाला था, उसकी पूजा होने वाली थी, और उसी खदान से निकले हुए जो पत्थर थे वो पैरों तले कुचले जाने वाले थे, उसका कोई अभिषेक नहीं होने वाला था, उस पर गंदगी होने वाली थी, लोग उस पर चलने वाले थे, वो पैरों तले कुचले जाने वाले थे और उस मूर्ति का अभिषेक होने वाला था, इसलिए वो जो पत्थर है वो रो रहे थे। फिर मूर्ति ने पूछा कि क्यों रो रहे हो भाई? तो पत्थर बोलते हैं कि तेरा अभिषेक होने वाला है और हम पैरों तले कुचले जाएंगे, ऐसा क्यों? तो मूर्ति हंसकर बोलती है कि तेरी भी मूर्त बनाने वाला था वो मूर्तिकार जिसने मेरी मूर्ति बनाई, लेकिन जब तुझ पे छैनी और हथौड़े का मार चल रहा था उस वक्त तू सह नहीं पाया, तूने सहन नहीं किया, तूने खुद को आकार में बदलने की कोशिश नहीं की, और जब मुझ पे छैनी और हथौड़े का मार गिर रहा था उस वक्त मैं आकार ले रहा था, मैं रो नहीं रहा था, मैं उस तकलीफ को सह रहा था, इसलिए मैं चेंज हो गया और मूर्त में बदल गया, और तू अब पत्थर में बदल गया, जो पत्थर को मंदिर में नीचे डालने वाले हैं और मेरा अभिषेक होने वाला है। तो ये कहानी हमें ये सिखाती है कि अगर आप दर्द सहते हो जिंदगी में, अगर दर्द सहते हो खुद को बदलने का, खुद को आकार देने का, तो ये बात फिक्स है कि आपकी भी मूर्ति बन सकती है, एक बहुत अच्छी मूर्ति जिसकी पूजा होने वाली है, जिसका सम्मान होने वाला है, जिसको एक बड़े लेवल पे कुछ तो भी मिलने वाला है। लेकिन अगर मान के चलो कि आप अगर खुद को बदलने की तकलीफ अगर नहीं सहते हो तो आपकी भी अवस्था उस पत्थर जैसी हो जाएगी जो पत्थर मंदिर में अब नीचे बिछाए जाने वाले थे। तो सिंपल चीज़ है कि खुद को बदलने की कोशिश करो, और इंसान का यही काम है कि हमने कंटिन्यूअसली खुद को बदलने की कोशिश की जानी चाहिए, तो ही हम कुछ बड़ा बन सकते हैं, अदरवाइज हम बड़ा नहीं बन सकते। Thank you.